हाय एवरीवन, कैसे हो आप सब। तो चलिए आज की एक्सप्लेनेशन शुरू करते हैं। तो आज की कहानी जो हम देखने वाले हैं उसके पहले भाग को ऑलरेडी मैंने अपने चैनल पे डाल रखा है। जिन्होंने भी मिस किया है आपसे रिक्वेस्ट है कि पहले आप उसे देख लें ताकि कहानी ना आपको अच्छे से समझ में आ सके। तो चलिए आज की कहानी को शुरू करते हैं। तो जैसा हमने इस कहानी के पहले भाग में देखा था, मोरा जो कि ऐसे तो एक साधारण लड़की थी पर इसके पास्ट में कई गहरे राज दफन थे जिसे इसी के पिता ने दवा देकर इसके मेमोरी से पास्ट को इरेज करवा दिया था। वही कहानी के आखिर में हमने उस छोटे बच्चे को देखा था जो कि चार महीने से अकेला समुद्र के बीचों बीच प्रोमेथियस शिप पर जिंदा था और तो और समुद्र में फेंके जाने के बावजूद भी वो वापस सही सलामत शिप पर लौट आया था। जहां एक तरफ इस बात पर मोरा काफ़ी खुश थी तो इस शिप पर मौजूद पैसेंजर्स इस बच्चे को वापस से लॉक कर देते ये बोलकर कि ये लड़का शापित है। और इसी के साथ शिप पर अब दो ग्रुप्स बन चुके हैं। पहला कैप्टन के जो कि चुपचाप वापस अमेरिका लौटना चाहते हैं जहां से शिप खुली थी, और दूसरा लोअर क्लास वाले जो कि अपनी जर्नी रोकने के बजाय कंटिन्यू रखना चाहते हैं, चाहे आगे रास्ते में कितनी ही दिक्कतें क्यों ना आए। और अपने इस डिसीजन पर अड़े रहने के लिए धीरे धीरे ये लोग और अग्रेसिव और हिंसक बनते जा रहे थे। तब इस ग्रुप की टोव नाम की एक प्रेग्नेंट लड़की जिसकी शुरुआत में मोरा ने मदद करी थी, वो अपने लोगों को इस तरीके से हिंसक बनता देख कैप्टन के ग्रुप में जाकर शामिल होने का मन बनाती है और उनके साथ ही जाकर मिल जाती है। वही मोरा जो कि अचानक से बच्चे को सिप पर देखकर बेहोश हो गई थी, मोरा की जब आँख खुलती है ये यहाँ पर मौजूद सभी शख्स के खिलाफ जाकर उस छोटे बच्चे को छुड़ाने के लिए जैसे आगे बढ़ती है, गलती से किसी के हाथों यहाँ गोली चल जाती है। अब ये देख डैनियल मोरा को बचाने के लिए आगे दौड़ता है, जहाँ पर जैसे ही गोली बस मोरा को लगने ही वाली थी वो बच्चा खुद रेक से बाहर निकल आता है। और इसी के साथ यहाँ पर कुछ देर के लिए वक्त मानो थम सी जाती है और यहाँ मौजूद सभी लोग फ्रीज हो जाते हैं सिवाय मोरा और इस बच्चे के। जहाँ मोरा कुछ सोचे या समझे ये बच्चा मोरा को लेकर मोरा के कमरे में जाता है, जहाँ पर अब मोरा बच्चे को पकड़कर पूछने लगती है कि आखिर ये सब चल क्या रहा है और तुम बार बार बच कैसे जा रहे हो। तब जवाब में ये बच्चा मोरा को पेज पर लिखकर ये बताता है कि फ़िलहाल ये कुछ भी नहीं बता सकता है, कोई है जो इनकी बातें सुन रहा है और इन्हें देख भी रहा है, इसलिए बच्चा जो कह रहा है बस मोरा इसे फॉलो करे। अब चूंकि मोरा के पास सच जाने का कोई और दूसरा ऑप्शन नहीं था, ये चुपचाप बच्चे को फॉलो करने लगती है। तब ये बच्चा अपने हाथ से वही ग्रीन बीटल को निकालता है जो कि हर वक्त इस बच्चे और डैनियल के साथ रहती थी, जहाँ पर अब हमें यह दिखाया जाता है कि बीटल एक चाबी की तरह काम करती है। इसे फर्श पर रखते ही अचानक से फर्श पर एक टनल खुलती है जिसमें प्रवेश करते ही मोरा एक अजीब से बड़े मैदान में पहुंच जाती है। वही मोरा जैसे ही टनल से इस मैदान पर पहुंचती है, इधर से पर एक अजीब से अलार्म बजने लगती है।
और जो वक्त रुका हुआ था वो भी अब नॉर्मल हो जाता है। तब सबसे पहले तो यहाँ कैप्टन यहाँ डैनियल पे टूट पड़ता है ये बोलते हुए कि तुम तो यहाँ के पैसेंजर नहीं हो, क्या तुम भी उस बच्चे और मोरा के साथ मिले हुए हो? तब टोब इनकी लड़ाई को शांत करवाते हुए बोलती है, इन्हें फिलहाल किसी पे इस तरह से इल्ज़ाम लगाने के बजाय सुरक्षित घर पहुँचने का कोई रास्ता ढूंढना चाहिए। और ये अलार्म किस चीज़ की बज रही है? अभी टोबी इतना बोल ही रही थी कि ये देखती है शिप पर बज रही इस अलार्म की वजह से यहाँ शिप पर मौजूद सभी पैसेंजर्स हिप्नोटाइज्ड होकर सभी बारी बारी कर शिप के ऊपर जाकर समुद्र में कूद कूद कर सुसाइड करने लगे हैं। अब ये नज़ारा देख बच्चे लोग समझ नहीं पा रहे थे कि आखिर अब ये सब क्या भला है। तभी इन सबको देख डैनियल फटाफट बीटल की मदद से सेम उसी बच्चे की तरह टनल खोलकर उसी मैदान में पहुंचता है जहां पर वो बच्चा खड़ा था, जिसे देखकर डैनियल इस बच्चे से पूछता है, आखिर मोरा को क्या हुआ है, मुझे पहचान क्यों नहीं रही है? मोरा ही तो है ना जो ये सब रोक सकती है। और इतना बोल डैनियल वापस से शिप पर लौट आता है, ये सोचकर कि जब तक मोरा को कुछ याद आए ये यहाँ शिप पर लोगों की जान बचा सकता है, जिसके लिए डैनियल शिप के निचले कंपार्टमेंट में जाता है जहाँ दीवार पर अजीब सी डिवाइस लगी थी और इसी डिवाइस से अलार्म आ रही थी, जिसकी आवाज़ के कारण ही लोग हिप्नोटाइज्ड होकर सुसाइड कर रहे थे। अब यहाँ डैनियल इसे बंद करने की कोशिश में लग जाता है। वहीं दूसरी तरफ हमें उस न्यूली मैरिड कपल को दिखाया जाता है जो कि अपनी शादी से बिल्कुल भी खुश नहीं थे, पर इस मुश्किल घड़ी में दोनों ही काफ़ी पैनिक हो रहे थे ये सोचकर कि इन्हें इस तरीके से सुसाइड करके नहीं मरना है। तभी इनके कमरे में लोअर क्लास का एक लड़का आता है जिसका कि नाम जेरोन है, और ये फिर फटाफट इनकी जान बचाने के लिए इनके साथ साथ खुद के भी हाथ पर खंभे से बांध देता है, ताकि उस अलार्म की वजह से अगर मे भी ये लोग हिप्नोटाइज भी हो जाए तो ये चलकर सुसाइड ना कर पाए। वह इधर मोरा जब मैदान में थी ये गौर करती है कि इसके सामने ठीक वैसी ही एक मेंटल हॉस्पिटल बनी पड़ी है जहाँ पर मोरा के पिता ने इसकी माँ के लिए बनवाया था जब उनकी तबीयत बिगड़ने लगी थी, जिसे देखकर मोरा जब इस हॉस्पिटल के भीतर जाती है इसे अचानक से दो लोग पकड़ लेते हैं और सामने आता है हेनरी यानी कि मोरा का पिता, जो कि मोरा से बार बार एक ही सवाल कर रहा था, तुमने वो चीज़ कहाँ छुपाई है? अब ये सुन मोरा समझ नहीं पा रही थी कि आखिर ये सब इसके साथ हकीकत में हो रहा है या फिर सपने में। जिसके बाद ये दोनों शख्स मिलकर मोरा को एक इंजेक्शन लगा देते हैं, जिसकी वजह से मोरा बेहोश हो जाती है। और जब कुछ देर बाद इसकी आंखें खुलती है ये अपने सिप वाले कमरे के बिस्तर पर होती है। तब ये भागते हुए कैप्टन से मिलकर बताती है कि दरअसल पूरा सच तो नहीं, पर हाँ मोरा को इतना ज़रूर पता चल चुका है कि चार महीने पहले प्रोमेथियस के साथ जो भी कुछ हुआ था वो इसके पिता के कारण हुआ था। और मोरा झूठी नहीं है, इसे हर चीज़ साफ साफ इसीलिए याद नहीं है क्योंकि इसके पिता ने इसकी मेमोरी को इरेज करवा दी है। दरअसल हेनरी की लाइफ में सबसे इम्पोर्टेंट इसकी बीवी यानी कि मोरा की माँ थी, पर जब उसने मौरा को जन्म दिया था उसी वक्त से उसकी तबीयत बिगड़ने लगी थी, जिसके लिए हेनरी ने वो मेंटल हॉस्पिटल बनवाई थी और उस वक्त से हेनरी को अपने बच्चों से उतना लगाव नहीं रहा। और फिर उसी वक्त से हेनरी ने इंसानी दिमाग को मैनिपुलेट करने की एक्सपेरिमेंट करनी शुरू कर दी और मौरा को ऐसा डाउट है कि यहाँ जो भी कुछ हो रहा है हेनरी द्वारा बिछाया कोई एक्सपेरिमेंट का हिस्सा है। अभी मौरा इतना बोल ही रही थी कि तभी इसकी नज़र ग्रीन बीटल पर पड़ती है, जिसे पकड़कर मौरा सेम प्रोसेस जैसा कि इसने बच्चे को करते देखा था उसी के जरिए टनल खोलती है, जिसके अंदर जब ये दोनों जाते हैं, इस बार ये लोग उसी जंगल में पहुंचते हैं जहां पर एक घर होता है, वही घर जहां पर कैप्टन का पूरा परिवार जलकर मर गया था। वहीं अब कहानी आगे बढ़ती है और शिप पर एंट्री होती है एक विल्सन नाम के शख्स की, जो कि हेनरी का आदमी था और हेनरी के कहने पर ये उस छोटे बच्चे को ढूंढ रहा था। वहीं इधर डैनियल भी अपनी पूरी ताकत लगाकर शिप पर बज रहे अलार्म को बंद कर देता है, जिससे कि पैसेंजर समुद्र में कूदना बंद तो कर देते हैं, पर यहाँ बहुत देर हो चुकी थी। 1500 पैसेंजर्स में अब मात्र 10 से 15 लोग ही बस बचे थे। और इसी के साथ अब हम व्यूअर्स को इस सारे खेल के असली खिलाड़ी यानी कि हेनरी को दिखाया जाता है, जहाँ पर मौरा का शक बिल्कुल सही था, क्योंकि शिप पर जो भी कुछ हो रहा था सभी हेनरी की करतूत थी। और ये फिलहाल एक कमरे की खिड़की के बाहर देख रहा होता है। तब बाहर सेम वैसा ही पिरामिड था जैसा कि उस बच्चे के पास हमेशा से रहा करता था, छोटे आकार का, जिसके अब कुछ देर बाद हेनरी से मिलने विल्सन आता है, जो कि हेनरी से माफ़ी मांगते हुए बोलता है कि इसने पूरा शिप छान मारा पर वो बच्चा इसे कहीं नहीं मिल रहा है। जवाब में हेनरी बोलता है, कुछ भी करो उस बच्चे को वापस से ढूंढो, क्योंकि बिना उसके इनका एक्सपेरिमेंट सक्सेसफुल नहीं होगा। वहीं इधर मौरा और कैप्टन जब जंगल से निकलकर मेंटल हॉस्पिटल में जाकर हेनरी के खिलाफ जब कोई सबूत ढूंढ रहे होते हैं, तभी यहाँ पर डैनियल आ जाता है, जिसे देख ये दोनों काफ़ी घबरा जाते हैं कि इस बंदे को टनल वाली बात कैसे मालूम पड़ी। और फिर अगले ही क्षण कैप्टन डैनियल पर बंदूक तान देता है, जिसे कि डैनियल टेलीपोर्ट वाली अपनी पावर से इसे वापस से जंगल की तरफ भेज देता है। अब ये देख मौरा की हालत तो और भी खराब हो जाती है और ये भी डैनियल की तरफ अपना बंदूक करती है। तब यहाँ पर डैनियल मौरा को नुकसान पहुँचाने के बजाय इससे बातें करने की कोशिश करता है और ये बोलता है, तुम्हें सच में कुछ याद नहीं है? मैं डैनियल हूँ, तुम्हारा पति। बारह साल से हम रिश्ते में हैं। अब भाई ये बात जो कि सच में बहुत ही शॉकिंग थी, मौरा डैनियल पे यकीन करने के बजाय इसे एक कमरे में लॉक कर हॉस्पिटल से बाहर निकलती है और फ्रस्ट्रेट होते हुए अपनी बंदूक को फेंकती है। तब ये चीज़ नीचे गिरने के बजाय एक इंडिविजुअल शीशे से बने तलवार से जाकर टकरा जाती है, जिसे कि जब मौरा पास आकर खोलती है तो ये वापस से शिप पर पहुंच जाती है। तभी हम हेनरी को देखते हैं जो कि अपने कमरे में लगे मॉनिटर से मौरा सहित शिप पर हो रहे सभी पैसेंजर्स की सारी एक्टिविटी को देख रहा था।
वहीं एपिसोड के आखिरी में हम कैप्टन को देखते हैं जो कि जंगल वाले घर के फर्श से होते हुए प्रोमेथियस शिप पर पहुंच जाता है। और जब इस बार ये यहाँ के चारों ओर का नज़ारा देखता है ये तो दंग ही रह जाता है, क्योंकि इस जगह पर प्रोमेथियस के साथ साथ इसके जैसे कई और बड़े शिप लगे पड़े थे। और इसी के साथ ये एपिसोड यहीं पे ख़त्म हो जाती है। तो फ्रेंड्स, इस कहानी के तीसरे और आखिरी भाग को देखने के लिए ना आप हमारे साथ यहीं बने रहें। और अगर आपको मेरा आज का वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए फिर मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care and bye bye.